रन किया है उस हिसाब से रन कर सकता है। ऐसी चीज़ें मैं इस वीडियो पे आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। स्टॉक भी मिला जुला है, स्टॉक भी बहुत बेहतरीन क्वालिटी का है और स्टॉक का नाम देखते आप समझ जाएंगे कि AARTI DRUGS जब चल सकता है तो ये स्टॉक भी चल सकता है। साथ ही काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रांग है ये कंपनी, तो इसीलिए आपको इतनी टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं होगी कि स्टॉक में क्या होगा, स्टॉक में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत होगी। मैं आपको वीडियो के माध्यम से इसके क्वार्टरली रिजल्ट को आपके सामने एक बार प्रेजेंट करता हूँ, फिर स्टॉक को दिखाऊंगा। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे लगभग यहाँ पे देखिए 2018 के जून क्वार्टर से सितंबर 20 तक का आपको क्वार्टरली सेल्स और प्रॉफिट लॉस नज़र आ रहा होगा। मैं आपको डायरेक्ट प्रॉफिट पे दिखाऊंगा कि कंपनी 90 करोड़ की प्रॉफिट, एक भी ऐसा क्वार्टर नहीं है जहां पे इन्होंने माइनस सेगमेंट शो किया है। तो ये एक कंपनी के लिए बहुत बेहतरीन होता है। साथ ही ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस देखें तो काफ़ी बेहतरीन ग्रो की है कंपनी। 87 करोड़ की प्रॉफिट करती थी 2009 पे, और वहीं देखिए 2009 से ये 11 सालों में 87 करोड़ का प्रॉफिट लगभग 536 करोड़ की हो चुकी है 2019 तक में। 2020 में आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे चार सौ बहत्तर करोड़ की प्रॉफिट नज़र आ रही होगी। तो कितना जंप किया, लगभग 5 टाइम्स, जी हाँ फाइव एक्स इसका प्रॉफिट जंप किया है, क्योंकि 87 करोड़ की प्रॉफिट और अगर 50 करोड़ पे कन्वर्ट हो जाए तो लगभग 6 टाइम्स हो रहा, मैं 5 टाइम्स की बात कर रहा हूँ। और स्टॉक के बारे में अगर स्क्रीन पे आप देखेंगे तो 10 सालों का सी ए जी आर 42 बहुत मायने रखता है, 5 सालों का 36, 3 सालों का 37 और 1 ईयर्स इस साल ये 34% चला है। काफ़ी बेहतरीन कंपनी है। जी हाँ, none other than AARTI industry limited के बारे में बात कर रहा हूँ। ये डीलिंग करती है speciality chemicals, pharmaceuticals and home and personal care intermediates. ये इन सभी केमिकल्स को ये प्रोवाइड करवाती है। आरती इंडस्ट्री आरती ग्रुप की कंपनी है। AARTI DRUGS भी सेम कंडीशन है और लगभग 20,000 करोड़ की एक मिड कैप कंपनी जो आपको नज़र आ रहा प्रमोटर्स की तगड़ी होल्डिंग है, थोड़ी सी प्लेस्ड है, बहुत ज़्यादा नहीं है, ये मायने नहीं रखता, बहुत ही कम है रिटर्न। ऐसे तो प्लेस्ड वाले शेयर्स मुझे पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी इस पे ऐसी कोई सीन नहीं है। मैं आपको नीचे और स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा।
डेट टू इक्विटी एकदम एक्सेप्टेबल, आप डिविडेंड पेयर स्टॉक पाँच रुपये का फेस वैल्यू है और इस साल ये चौंतीस परसेंट चला है और यहाँ पे छः महीने का रिटर्न्स लगभग दस परसेंट का है। मैं आपको सबसे पहले स्क्रीन पे इसके चार्ट स्ट्रक्चर को दिखाता हूँ। सबसे पहला टारगेट होगा 1200 1210 का। ये स्टॉक एकदम रिसेंटली इस, इस प्राइस को छू सकता है, लेकिन निफ्टी इतना पिक पे गया हुआ, अपने लाइफ टाइम हाई पे चल रहा, तेरह सौ के आसपास में टारगेट्स दिए जा रहे हैं, सॉरी थर्टीन थाउजेंड का, तेरह हज़ार का आ, इनका आ, जो निफ्टी का ट्रेंड है इस पे तेरह हज़ार का जो अपसाइड है वो दिख सकता है। यहाँ पे अपसाइड जाने के चांसेस कम है, प्रॉफिट बुकिंग हुई तो नीचे जाने आने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि आपको पता मार्केट बहुत ऊपर जा चुका है। तो निफ्टी का इंडेक्स अगर गिरता भी है तो ये निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स पे नहीं आता, आपको भी पता होगा। और सबसे बड़ी बात है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। Share holding patterns quarter on quarter अगर देखा जाए तो यहाँ पे मार्च और जून क्वार्टर में थोड़ा सा परसेंटेज क्या था, आ, घटा था, ठीक है, लेकिन जून से सितंबर क्वार्टर में फिर से ये परसेंटेज बढ़ा और, और ये, ये जो वन परसेंट का प्लेस दिख रहा वो बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है। डी I S की होल्डिंग है, एफ I I इसमें माल उठा रखे हैं और एफ I I ने क्या माल ज़बरदस्त बढ़ाया है, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, लगभग सात के आसपास में किया। तो एफ I I अगर इस स्टॉक पे लगे हुए हैं तो आपको एक बार ज़रूर देखना चाहिए। तो ये आ, क्यों मैं इसके बारे में बड़ी टारगेट्स की बात कर रहा था, तो मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा कि एवरेज ब्रोकर्स जो हैं ये बारह बारह सौ का अपसाइड देख रहे हैं, यहाँ से भी अस्सी पॉइंट है, लेकिन इससे भी बड़ी टारगेट्स यहाँ पे नीचे स्क्रीन पे आप देख पाएंगे जो कि बड़े-बड़े प्लेयर्स ने इसे दिया हुआ, ठीक है। आप देख पा रहे हैं वे टू वेल्थ क्रिएशन यहाँ पे देख पा रहे होंगे थर्टीन नवंबर को ये आई है, पंद्रह सौ का टारगेट है और बारह सौ सत्तर का उसी दिन आरती इंडस्ट्री के लिए आ, आ, के आर सी चौकसी जी, ये इनका भी टारगेट इसमें बारह सौ सत्तर अस्सी के आसपास में। तो आरती इंडस्ट्री ज़रूर देखिए, अगर इस पर प्ले करते हैं तो सबसे क्लोज अगर हम लोग देखेंगे कि इस आ, नीचे सपोर्ट क्या बनता है, तो सबसे क्लोज सपोर्ट इसका बनता है लगभग यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं रिसेंटली लो कितने का है, लगभग एक हज़ार पचास रुपये का आप नीचे सपोर्ट मान सकते हैं। इसके जितना नज़दीक खरीदिएगा उतना ज़्यादा अच्छा होगा। इससे दस पंद्रह पॉइंट नीचे स्टॉप लॉस मेंटेन करके इस स्टॉक को प्ले कर सकते हैं। तो नज़र बना के रखिए, आरती इंडस्ट्री में अपसाइड मोमेंटम आ सकती है, ऐसी खबर निकल के आ रही है, बड़े टारगेट्स निकल के आ रहे हैं, तो ज़रूर अपने वॉच लिस्ट पे आरती इंडस्ट्री को रखिएगा, ठीक है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोस देखने के लिए। Thank you.